अगर आपको भी कार बहुत पसंद है और आप कार के नए-ने डिजाइन बनाने के बारे में ना केवल सोचा करते हैं, बलकि बहुत से स्कैचिस भी बनाया करते हैं, तो ये तो पक्की बात है कि आपका कार के अंदर जबरदस इंट्रेस्ट है और शायद आप कार डिजाइनिं कैसे बना जाए यानि कार डिजाइनर बनने के लिए आपको कैसी एजुकेशन और स्किल्स हासिल करनी होगी तो हम शुरुआत करें उससे पहले आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर तो आई अब जानते हैं कि exactly कार को किस तरीके से डिजाइन किया जाता है भले आपको लग के की कार डिजाइन की जानी है एक स्पोने कार या फिर एक SUV का पैटर्न डिसाइट होने के बाद आगे का काम अंजिनियर्स और डिजाइनर्स को सौब दिया जाता है और अब डिजाइनर तीन कोर एरियाज पर काम करते हैं कार का एक्स्टीरियर लोग इंटीरियर लोग और कलर एंट्रिम सेलेक्शन और अब कार का डिजाइन कंप्यूटर एड़ेट डिजाइन की मदद से बेसिक स्कैचेज और डीटेल 3D इमेजस बना करके एक परफिक्ट डिजाइन को तयार किया जाता है तब एंजुनियर्स के लिए इस डिजाइन पर काम करना काफी आसान हो जाता है और इस प्रोसेस के बाद में ब्रैंड न्यू कार मार्केट में आ जाती है तो देखा आपने कार डिजाइनर बनने का मतलब सिफे स्कैचेज बनाना नहीं होता बलकि ये डीप रिसेर्च, हार्ड वर्क और क्रियेटिविटी का काम होता है इसलिए सबसे पहले आप अपने टैलेंट को समझे अगर वाकई आप में वो क्रियेटिविटी है जो एक कार डिजाइनर में हो कुछ सकते हैं लेकिन ये डिजाइड करने से पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कौलिफिकेशन क्या होनी चाहिए यानी कार डेजाइनर बनने के लिए आपको कॉन सा प्रोसेस फालो करने की जरूरत है तो सबसे पहले 10-plus 2 क्लियर करना होगा, जी हाँ 10-plus 2 क्लियर करन काफी जरूरी है और अगर स्कूल से ही आप मैच में अच्छा स्कूर करेंगे तो आपके लिए काफी आसान हो जाएगा क्योंकि कार्ड डिजाइनिंग में एक्यूरेसी होना बहुत जरूरी है और इसके लिए मैच पर कमांड होना उससे भी जादा इंपॉर्टिंट है तो अगर मैच अच्छी है तो 100% आपके लिए यह उप्शन काम कर सकता है चुलिए अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं बाचलर्स डिगरी के बारे में कार्ड डिजाइनर बनने के लिए आपके पास आटो मोबाइल डिजाइनिंग में बाचलर्स डिगरी होनी बहुत जरूरी है इसलिए 10 प्लस 2 के बाद आटो मोबाइल डिजाइनिंग में बाचलर्स डिगरी ले लीजिए ऐसा करने से आपको आटो मोबाइल मैकेनिक्स और डाइनमिक्स के बारे में सीखने को मिलेगा इस दौरान आपको CAD यानि कम्प्लूटर एड़ेट डिजाइन सौफ्ट्वेर जैसे टूल्स पर काम करना भी सिखाया जाएगा इक और करने के बाद कार्ड डिजाइनर के रूप में जॉब ऑप्शन्स मिलना काफी आसान हो जाए आटोमोटिव डिजाइन कोर्स की बैचलर प्रोग्राम के लिए आप दर डिजाइन विलेज नौइधा, करनावती युनिवर्सिटी गांधी नगर, टाटा इंस्टिटूट अफ सोशल साइंस मुंबाई, यॉनाइट वर्ल इंस्टिटूट अफ डिजाइन एमदवाद औ और MIT इंस्टिटूट अफ डिजाइन पूने जैसे कई इंस्टिटूट में आड्मिशन ले सकते हैं, कार डिजाइनिंग में मास्टर्स डिग्री की बात करें, तो कार डिजाइनिंग एक बहुत स्पेशलाइजड जॉब हैं, जिसमें पॉफेक्शन कंपल सरी हैं, इसलिए इस फील्ड की बारीकियों को अच्छे से समझने के लिए, आप इसमें मास्टर्स डिग्री ले सकते हैं, ऐसा करने से आपको अपनी जॉब में हायर पुजिशन जल्दी मिलने के चांसेज भी बढ़ जाएंगे, लेकिन अगर आपने इंडुस्ट्रियल डिजाइन, एरो ड इंडुस्ट्रियल डिजाइन सेंटर, आप यहां से कर सकते हैं, और आगे इंटर्नशिप की बात की जाएंगे, तो बैचिलर और मस्टर्स डिग्री लेते टाइम, आपका में फोकस होना चाहिए, अपना पोर्टफोलियो बनाना, और एक परफेक्ट और इंप्रेसिब पो इंडुस्ट्री को अच्छे तरीके से समझ सके और एक परफेक्ट पोर्टफोलियो को भी तयार कर सके, विसे आपको यहां पर एक चीज है जिससे फ्रेंडली होना पड़ेगा, और वो है टेक्नोलोजी, आज अगर कार डिजाइन करने के लिए सिर्फ पेपर पैन का ही अगर आप एस्थेटिक्स डिजाइनिंग सीखना चाहते हैं, तो कुछ पॉप्यूलर सॉफ्ट्वेर्स हैं, अगर बात करें अपडेट रहने के बारे में, तो अभी देकार डिजाइनिंग जॉब में बहुत जादा जॉब ऑप्शन्स नहीं निकलते हैं, इसलिए अपनी पसंतिदा जॉब ग्राइब करने के लिए आपका एडवांस और अपडेट होना काफी ज़रूरी है, इसके लिए आप ऑनलाइन डिजाइन कोर्स भी कर सकते हैं, और सोशल मीडिया की मदद लेकर अपनी कार डिजाइनिंग को बहुत सारे लोगों तक पहुचा सकते हैं, ऐ जी हाँ, ऑटो मूबाइल इंडेस्ट्री से जुडने के लिए आपको ऑटो मोटिव पब्लिकेशन की वेबसाइट और मैक्सिंस में अपने डिजाइन पब्लिश करवाने के लिए सब्मिट करने चाहिए, और अपने डिजाइन का क्रेडिट भी अपने नाम ही करवाना चा असान नहीं है, हाँ अगर आप पैशनेट है और एक अच्छा पोटफोलियो मेंटेन करते हैं, तो आप जरूर से टाइम रहते अपने वी एक पॉफिक जॉब ले सकते हैं, लेकिन अगर आप अपडेट ना रहे और पॉफिक जॉब ऑपरचिनेटी के इंतिजार में बाकी कार डिजाइनर की सेलरी के बात की जाए, तो ये आपकी कमपनी और आपकी एक्सपीरियंस पर डिपेंड करता है, फिर भी अंदाजे के तौर पर एक कार डिजाइनर की एनुवल इंकम लगबग 7-8 लाक रुपे होती है, अगर आप कार डिजाइनर बनने के लिए अपने कार डिजाइनर है, तो ये आपके हाथ में है, ये आपका थौट प्रोसेस है कि आप इसे कैसे आगे बढ़ाते हैं, तो दोस्तों आप कार डिजाइनर बनने से जुड़ी सारी जानकारी आपके पास है, और क्विक सपोर्ट तो यही उम्मीद करता है कि हमारी ये कोशिश आ आपके सवालों का और प्लीज थोड़ा पेशिंस रखिएगा, अगर आपके सवाल का जवाब नहीं मिल रहा है, बट पकी बात है, आपके सवाल का जवाब आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसो ज़रूर मिलेगा, बस आप हमारा साथ ना छोड़े, हमारे साथ यूँ ही रह ताकि इस जर्णी को हम बहुत आगे तक ले जाए, तो फिर ऐसी सारी इंफॉमिशन के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, और साथी नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले, धन्यवाद